आदी मानप की उत्पती एबं विकास पिर्थभी पर मानप की उत्पती पलाइश्टोसीन युग के आरम से मानी गई है। इस समय में इस्थन पाई प्राणियों जैसे बंदर हाती गाय का विकास वा उत्पती हुई थी। अधिकान्स बिध्धोनों की अनुसार आज से लाखों बरसपूर नरबानरों के रूप में मानप की उत्पती हुई। पहले ए नरबानर विरक्षों पर रहते थे लेकिन समय के साथ ए नरबानर विरक्षों से उतर कर अपने पिछले पैरों पर चलने लगे। और पिर्थवी के ध्रातल को ही अपना निवास स्थान बना लिया और इस तरह मानव कहलाने लगे आदी मानव अपने जीवन में खाना बदोस जीवन जिते थे बोजन और आश्रे की तलास में एक स्थान से दूसरे इस्थान में जुन्ड बना कर गूमते थे वोई पेडों के फल वा जानबरों का सिकार कर अपना भोजन प्राप्त करते थे जब एक जगा में फल वा जानबरों को खाकर खत्म कर देते थे तो अन्य इस्थान तलास करते थे आदि मानब का जीवन सिकार इवं फलों के खाद्य संग्रहे पर निर्भर था खाद्य संग्रहन करने के कारण यहां काल खाद्य संग्रहन काल के रूप में जाना जाता है पाने केले आदिमानब नदियों, तालाबों वा जहरनों पर निर्भड था भारत के कई जगाऊं पर आदी मानव द्वारा परियोग किये गए अउजार प्राप्त किये गे हैं आदी मानव सिकार किये गे जन्वरों के खाल या पेडों की पत्यों से बने कपड़े पहिंता था आदी मानव जंगलों में रहा करते थे जहां उन्हें दो चीजों का डर रहता था एक मोसम का और दूसरा जंगली जानवरों का वे बादल के गरजने और बिजली चमकने के कारण नहीं जानते थे इसलिए वहा भैबीत हो जाते थे उस समय मानव काफी कमजोर था वहा भाग चीता सेर आदी खुखार जानवरों का आसानी से सिकार हो जाता था इसलिए इन सबसे बचने के लिए वहा गुफाओं और पेड में छुपकर अपनी रक्षा करता था एक समय बाद मानव ने आग की खोज की यहां एक सहियोग था दोग पत्थर जब आपस में ठकराए तो जिंगारी उत्पन हुई और पास रखे सुखे पत्यों पर जागिरी जिससे की पत्यों पर आग लग गई फिर इस आग का परियोग मानव जंगली जानवरों को भगाने तथा अपनी रक्षा के लिए करने लगा रात को जब सभी आदि मानव साथ में एकटा होते थे तो गुफा के बहार यहाँ आग जला देते थे जिससे जंगली जानवरों द्वारा उनकी रक्षा होती थी साथ ही आग का परियोग भोजन पकाने एवं सुयम को गर्मी देने के लिए इसका परियोग करते थे आगे चलकर मानव ने पत्थरों के ओजार बनाने का कार्य शुरू किया इन्ही कारण उस समय को पुरा पासानकाल, मद्य पासानकाल, प्रथन नप पासानकाल यहाँ काल आखे टक के रूप में भी जाना जाता है आदि मानव के हत्यार भी चक्मक पत्थर के बने होते थे, क्योंकि यहां कठोर भी थी और धाता है